Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. मैं गीतांजलि आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने channel good karma double one double one में। गाइस, आज की रीडिंग का टॉपिक है लोग आपसे क्यों जलते हैं। ठीक है, आज की रीडिंग का टॉपिक यही है गाइस, लोग आपसे क्यों जलते हैं। देख लेते हैं, मैं कार्ड शफल कर लेती हूँ। यूनिवर्स प्लीज़ बताएं मेरे व्यूअर्स से लोग क्यों जलते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ बताएं मेरे व्यूअर्स से लोग क्यों जलते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ बताएं मेरे व्यूअर्स से लोग क्यों जलते हैं। ओके, यूनिवर्स प्लीज़ बताएं मेरे व्यूअर्स से लोग क्यों जलते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ बताएं मेरे व्यूअर्स। बॉटम ऑफ डेक आया सिक्स ऑफ कप्स। गाइज, ये एक जेंडर बेस्ड रीडिंग नहीं है, तो आप लड़के हैं लड़की हैं, आप दोनों के साथ रेजोनेट करेगी। साथ ही ये एक Timeless reading है, तो जब आपको मिलेगी तब आपसे रेजोनेट करेगी। ठीक है, देख लेते हैं मेरे व्यूअर्स से लोग क्यों जलते हैं। ओके, ओ टावर। गाइस, मेरे व्यूअर्स से लोग इसलिए जलते हैं क्योंकि आप ना बहुत जल्दी किसी भी चीज़ को सीख लेते हो। ऐसा हो सकता है कि आपके अंदर इतना टैलेंट हो या आप इतने शार्प माइंडेड पर्सन हो जो हर चीज़ को बहुत जल्दी सीख लेता हो। ठीक है, मुझे ऐसा लगता है जो मेरे व्यूअर्स हैं वो इतने इंटेलिजेंट या नॉलेजेबल या वो इतने क्रिएटिव हो सकते हैं कि अगर उन्हें एक बार कोई चीज़ दिखाई जाए तो वो बहुत जल्दी, बहुत फास्ट तरीके से उस चीज़ को सीख लेते होंगे। तो मेरे व्यूअर्स से लोग शायद इसलिए ही जलते हैं कि भाई ये इतनी जल्दी कैसे ये चीज़ें सीख लेता है, ये इतनी जल्दी कैसे इतना क्रिएटिव चीज़ को कर लेता है, ठीक है। साथ ही मुझे ऐसा लगता है कि इसी वजह से यही रीज़न होगा कि आप ना आगे बढ़ते जा रहे होंगे, आप ना काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते जा रहे होंगे या आपके इस टैलेंट को काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा होगा, जिसकी वजह से ना आपने अपने अच्छे और बुरे रिलेशन खोए होंगे। गाइज़ आपका जो ये क्रिएटिविटी, जो भी आपका इतने अच्छे से सीखना, जो आपके साथ के कॉम्पिटिटर पर्सन होंगे, जो आपके साथ कंपटीशन में होंगे, ये ऐसा भी हो सकता है कि आपकी फैमिली में ही हो। तो जैसे होते हैं ना गाइस कि हमारे भाई बहन या आपके जो पड़ोसी वगैरह या जो भी आपके रिलेशन में होते हैं लोग, वो लोग ना इसलिए आपसे जलते होंगे कि काम सेम टाइम पे किया जा रहा है, आप और वो पर्सन दोनों एक साथ कोई चीज़ सीखता है, ठीक है, दोनों एक साथ ही कोई चीज़ को स्टार्ट करते हैं सीखना, लेकिन आप इतनी फास्ट तरीके से सीख गए और वो अभी भी स्टार्टिंग में ही टिका हुआ है, वो अभी भी उस बेसिक में ही अटका है। तो लोगों को ना इस बात की बहुत जलन होती होगी गाइस। इसमें आपके अच्छे भी लोग होंगे जो आपके फ्रेंड हैं, आपके रिलेशन में हैं, भाई बहन हैं, ये जो भी है गाइस, तो लोगों को ना यही चीज़ की जलन होती है आपसे कि भाई शुरुआत हम दोनों ने साथ में की, आप इतनी जल्दी इतने फास्ट तरीके से कैसे उस चीज़ को सीख रहे हैं या आप इतने फास्ट तरीके से कैसे आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है गाइस। साथ ही मुझे ऐसा लगता है बहुत से ऐसे भी पर्सन होंगे जो मेरे व्यूअर्स को अप्रिशिएट भी करते होंगे गाइस। टू ऑफ कप से मुझे ऐसा लगता है कि हर कोई आपसे नहीं जलता होगा, बहुत से ऐसे आपके चाहने वाले या आपके फैमिली में या आपके फ्रेंड्स में लोग होंगे जो आपकी इस चीज़ को, इस क्वालिटी को अप्रिशिएट भी करते होंगे, ठीक है। साथ ही मुझे ऐसा लगता है कि आपको ना इसी क्रिएटिविटी की वजह से या कभी कभी ना आप इसी क्रिएटिविटी चीज़ें जल्दी जल्दी सीख लेते हैं, तो ऐसा हो सकता है ना कि कभी कभी ना आप जबल करने लग जाते हो कि भाई मैंने चीज़ें तो दो सीख ली, अब मैं आगे किसके साथ बढ़ूँ। तो लोग ना आपकी पीठ पीछे ये भी बोलते होंगे कि भाई सीखने में बहुत माइंडेड पर्सन है, बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत नॉलेजेबल है, बट कभी कभी ना ये खुद में ही जबल कर जाता है कि मैं किस चीज़ के साथ आगे बढ़ूँ। ऐसा भी हो सकता है कि आप करियर में किसी दो ऑप्शन को आपने चूज़ किए, ठीक है, दोनों में ही आपने ऐसा हो सकता है करियर से रिलेटेड आपने दो जगह एंट्रेंस दी, दोनों जगह आपने बहुत जल्दी पास तो कर लिए अच्छे मार्क्स के साथ, बट आप खुद ही फिर जबल करने लग जाते कि भाई अब मैं कौन सा करियर चूज़ करूँ। मैंने मार्क्स अच्छे तो ले लिए, दोनों में मेरा एंट्रेंस तो क्लियर हो गया, दोनों में मैंने अच्छा परफॉर्म करके तो दिखा दिया, पर आगे किसके साथ बढ़ूँ अब। तो आप ना खुद ही इस टैलेंट की वजह से कभी-कभी ना जबल कर जाते होंगे गाइस। तो लोगों को ना इस बात की भी जलन होती होगी, ठीक है, लोगों को इस बात की भी जलन होती होगी कि भाई एक तो ये इतना नॉलेजेबल, एक तो ये इतना इंटेलिजेंट, ऊपर से फिर ये खुद में ही जबल कर जाता है। लोग इतने टैलेंटेड नहीं होते हैं गाइस कि वो मतलब वो सोचते होंगे कि भाई हम तो एक चीज़ ही पास कर लें, एक एंट्रेंस ही पास कर लें, वही हमारे लिए बहुत है। और ये एक तो पास कर लेता है, ऊपर से फिर ये खुद में ही जबल करता है कि भाई मैं किसके साथ बढ़ूँ। साथ ही आपको आपसे लोग इसलिए भी जलते होंगे कि आप ना बहुत फ्रेंडली नेचर के होंगे, आप बहुत ज़्यादा हम्बल नेचर के होंगे, नॉलेजेबल तो आप हैं ही, साथ ही आपके पास ना वर्क रिलेटेड काफ़ी अपॉर्चुनिटियाँ आती होंगी गाइस, ठीक है। अगर आप जॉब इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो या जॉब के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास इतनी जॉब ऑफ़र आते होंगे ना कि आप खुद भी जबल करने लग जाते होंगे कि भाई अब मुझे जाना किस कंपनी में। ऐसा भी होता होगा कि आप इंटरव्यू सारे क्लियर करके बैठ गए, फिर आप खुद ही कंफ्यूज हो जाते होंगे कि भाई मैं चुनूँ किसको, कौन सी कंपनी में मैं अब जाऊँ। तो ये चीज़ लोगों को बहुत ज़्यादा ही आपसे जलाती है गाइस कि ना केवल आप नॉलेजेबल इंटेलिजेंट पर्सन हैं, इतने हम्बल नेचर के हैं, इतना ज़्यादा मैच्योर पर्सन है, साथ ही साथ ही आपकी ना जीत हर फील्ड में है गाइस। देख लो चैरियट, सिक्स ऑफ कप के ही नीचे था चैरियट, तो इसको ना कोई नहीं हरा सकता, ये बना ही जीत के लिए है, ठीक है, और आप बने ही जीत के लिए हो, ठीक है। आप कहीं भी चले जाओ आपकी जीत पक्की है मेरे व्यूअर्स की। तो लोगों को ना यही होता है कि भाई ये किसी भी जगह चला जाए, चाहे लव लाइफ में ये किसी पर्सन को चूज़ कर ले, वो इसे हाँ बोल देगा, वो इसे ना नहीं कर सकता, या ये कहीं जॉब के लिए जा रहा है वहाँ इसका सिलेक्शन हो जाएगा, इंटरव्यू के लिए जा रहा है वो इसका क्लियर हो जाएगा। तो लोग ना बोलते हैं भाई ये तो हारने के लिए बना ही नहीं है। तो लोगों को ना इस बात की जलन होती होगी कि भाई आप हारने के लिए बने ही नहीं हो, आप आपके लिए हर जगह यस है और हर जगह आपका आप ही विनर होंगे, ऐसा है, चाहे लव लाइफ हो, चाहे आपका करियर हो, चाहे आपका फाइनेंस हो। तो लोगों को इस बात की जलन होती होगी। साथ ही ना लोग इस बात से भी जलते होंगे चाहे आपकी सिचुएशन कितनी भी बुरी आ जाए, वर्स्ट से वर्स्ट आ जाए सिचुएशन आपके सामने, लेकिन आप कभी हार नहीं मानते हो, ठीक है। साथ ही मुझे ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ में ना बहुत ऐसे मूवमेंट हुए होंगे जब आपको ना ये टावर का सामना करना पड़ा होगा।
आपको टावर मूवमेंट देखना पड़ा होगा अपनी लाइफ में गाइस। आपके खुद के ही करीबी लोग जो कहते हैं ना आपके साथ इतने चीटिंग, इतने धोखे हुए होंगे आपकी इसी जो क्रिएटिविटी, आपकी इसी हुनर की वजह से कि कभी-कभी ना आपको ऐसा लगा होगा आपके पैरों के तले से ज़मीन खिसक गई। सच में गाइस, लोगों ने आपको इतना बुरी तरह चीट किया होगा। क्यों, किस वजह से? आपका हम्बल नेचर, आपका जो क्या कहते हैं मेच्योरिटी के साथ सिचुएशन को डील करना, आपका फ्रेंडली नेचर ही आपका सबसे बड़ा दुश्मन होगा गाइस। उससे भी ज़्यादा ना आपका जो ये इमोशनल होना है ना, यही आपका सबसे बड़ा दुश्मन होगा। इसी से लोग जलते भी हैं और इसी का फ़ायदा उठाते हैं। मुझे ऐसा लगता है किंग ऑफ कप से कि आपने ना अपने इसी इमोशनल होने के वजह से ना कुछ ऐसा टावर मूवमेंट देखा होगा आपकी लाइफ में ना, ये टावर मूवमेंट ही इस वजह से आया होगा। क्यों आया होगा? क्योंकि आपने किसी से धोखा खाया होगा, आपने किसी पे अंधा ट्रस्ट कर लिया होगा, ठीक है। ये जो किंग ऑफ कप है ना, ये बहुत मेच्योर है, बहुत ज़्यादा अच्छा पर्सन है, बहुत जॉली नेचर का है। साथ ही ये बहुत ज़्यादा ना, बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली नेचर का है। पता है पर ये गलती कहाँ करता है? अपने इमोशंस में आके। अपने इमोशंस में आके ना ये गलतियाँ करता है, साथ ही साथ इसके जो डिसीज़न है ना वो भी गलत हो जाते हैं। तो मुझे ना ऐसे ही लगता है कि आपने, आपने ना कभी अपने इमोशंस में आके ना कोई ऐसा टावर मोमेंट देखा हो, ऐसा हो सकता है आपको ऐसा लगा हो कि आपको किसी ने इतना बड़ा धोखा दिया, आपके साथ इतनी बड़ी चीटिंग की है जो आपसे शायद बर्दाश्त भी ना हुई हो। आपको ऐसा लगा हो कि आपके पैरों के तले से ज़मीन खिसक गई, या किसी ने ना आपको बिल्कुल ऊपर जाते जाते किसी ने आपको एकदम से नीचे गिरा दिया। मे बी ऐसा हो सकता है आप करियर में कुछ अच्छा अचीव करने वाले थे, जब आप टॉप पे पहुंच गए ना तब आपने, आपके साथ किसी ने ऐसी चीटिंग की कि आप सीधा धड़ाम नीचे गिरे। आप उस, उस करियर में आपने बहुत ज़्यादा ऊंचाई तक पहुंच गए हो उस करियर में। ऐसा भी हो सकता है कि करियर में आप किसी ऊंचाई पे पहुंच रहे हो और एकदम से किसी ने आपके साथ ऐसी चीटिंग की हो, ऐसा धोखा दिया हो कि एकदम से आप नीचे, ऐसा भी हुआ हो सकता है गाइस। तो लोग आपसे इसलिए ही जलते हैं, एक तो आप में नॉलेज है, दूसरा आप इतने क्रिएटिव माइंड के पर्सन हैं, साथ ही आप में ना दिमाग इतना तेज़ है कि आप ना हर चीज़ जल्दी सीख लेते हो, फिर उसी चीज़ों में आप फिर जबल करते हो। क्यों? क्योंकि आपके पास ऑप्शन बहुत सारे अवेलेबल हो जाते हैं। तो लोग आपकी इन्हीं चीज़ों से जलते हैं। साथ ही मुझे ऐसा लगता है ना कि आपसे जलने की वजह से ही ना किसी ने आपको टॉप पे पहुँचते हुए ना नीचे गिराया होगा।
अपनी जलन के कारण किसी ने आपको आपके टॉप पे पहुंचते हुए करियर में नीचे गिरा दिया होगा, ठीक है गाइस। और सिक्स ऑफ कप से मुझे ऐसा लगता है कि आप, आपके पास ना ये मत सोचना कि लोग सिर्फ जलते ही हैं गाइस, आपके पास ना बहुत अच्छे रिलेशनशिप हैं। आप बहुत लकी और ब्लेस्ड पर्सन हैं क्योंकि आपके पास ये सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी आई है आपकी रीडिंग में। आप बहुत ज़्यादा ब्लेस्ड पर्सन हैं। आप अपने पार्टनर, अपनी लाइफ में, आप अपनी फैमिली में बहुत छाए हुए हो सकते हो। साथ ही आप उनकी ना, मतलब मैं कहूँ तो उनके साथ आपका बॉन्ड बहुत अच्छा होगा। तो आप फैमिली मेम्बर में भी ना आप लोगों के चहेते होंगे, या अपने लव पार्टनर जो है ना आपका, आपका जो पार्टनर है ना उसकी नज़र में तो लोग उस चीज़ से भी जलते हैं। साथ ही गाइज ओवरऑल कहूँ ना तो ये याद रखिएगा, जीत के लिए बना है, ठीक है। तो लोग चाहे आपसे कितना भी जल लें, लोग चाहे आपको कितनी भी ऊंचे से गिरा लें, लोग चाहे आपके साथ कितना भी बुरा से बुरा कुछ ना कर दें, तब भी आप ये एक चैरियट पोजीशन पे हो ना, आप इसी पे रहोगे। आपकी जीत ना हमेशा पक्की है, आप जीतने के लिए ही बने हो, ठीक है। तो आप ये मत सोचिएगा कि हाँ लोग मुझसे जलते हैं, मुझे नीचे गिरा देते हैं, मैं ऊंचाई पे पहुंचते पहुंचते फिर मुझे नीचे गिरा देते हैं, फिर मुझे शुरू करना पड़ता है। तो उस चीज़ से ना आप डरिएगा मत, आपकी जीत पक्की है। आप चाहे किसी भी फील्ड में हो, आप रिलेशन में, फाइनेंस में, अपनी करियर में, किसी भी चीज़ में हो, आपको चाहे कोई ऊपर से नीचे ही क्यों ना गिरा ले, लेकिन आपकी ना जो तकदीर है ना वो कोई नहीं बदल सकता। और आपकी तकदीर में यही है कि आप जीतने के लिए ही बने हो, चैरियट से आपको कोई नहीं हरा सकता, ठीक है। तो आप तो आगे बढ़ते ही रहोगे, चाहे कोई कितना भी रोक ले, चाहे कोई कितना भी जल ले आपसे, ठीक है। I hope आप सभी से ये रीडिंग रेजोनेट की हो की हो तो प्लीज़ मुझे बताइएगा किससे रेजोनेट की। साथ ही चैनल को like share comment करना ना भूलें, चैनल को Subscribe करना ना भूलें। मैं मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।